गौरी देवी राजकीय महिला महाविद्यालय अलवर में बीएससी भाग द्वितीय प्राणी शास्त्र की कक्षा का मैं Dr. V. N. Pandey स्वागत करता हूं। बच्चों, हम लोग एंडोक्राइनोलॉजी पढ़ रहे थे, पिट्यूटरी ग्रंथि का अध्ययन हमने कर लिया था। आज हम इसी से जुड़े हुए एक बहुत महत्वपूर्ण टॉपिक पर चर्चा करेंगे जिसे कहते हैं Neuroendocrine Mechanisms, तंत्रिका अंतःस्रावी क्रियाएं। न्यूरोएंडोक्राइनोलॉजी या तंत्रिका अंतःस्रावी विज्ञान, ये शरीर क्रिया विज्ञान या फिजियोलॉजी की वो शाखा है जिसमें हम तंत्रिका तंत्र और अंतःस्रावी तंत्र, नर्वस सिस्टम और एंडोक्राइन सिस्टम के बीच के परस्पर अंतरक्रिया का अध्ययन करते हैं। अर्थात ये दोनों सिस्टम किस प्रकार से एक दूसरे से जुड़े हुए हैं, किस प्रकार एक दूसरे को रेगुलेट करते हैं, इसकी चर्चा हम करेंगे। हम जानते हैं कि नर्वस सिस्टम भी शरीर की फिजियोलॉजी को प्रभावित करता है, बायोकेमिस्ट्री को प्रभावित करता है। एंडोक्राइन सिस्टम भी शरीर की फिजियोलॉजी और बायोकेमिस्ट्री को प्रभावित करता है और दोनों मिल करके जो प्रभावित करते हैं उसको कहते हैं Neuroendocrine इंटीग्रेशन। अर्थात न्यूरोएंडोक्राइन वो तंत्र है जहां पर हार्मोन और तंत्रिका तंत्र एक दूसरे के साथ इंटीग्रेट हो जाते हैं, मिल जाते हैं। पिछले लेक्चर में हमने पढ़ा था कि पिट्यूटरी ग्रंथि का नियंत्रण हाइपोथैलेमस के द्वारा स्राव किए गए रिलीज हार्मोन के द्वारा या रिलीज इनहिबिटरी हार्मोन के द्वारा किया जाता है। हाइपोथैलेमस में अनेक न्यूक्लियाई पाए जाते हैं। यहाँ न्यूक्लियस का अर्थ या न्यूक्लियाई प्लूरल है, न्यूक्लियस सिंगुलर है। यहाँ न्यूक्लियाई या न्यूक्लियस का अर्थ कोशिका के न्यूक्लियस से ना माना जाए। जब भी तंत्रिका तंत्र में, ब्रेन में न्यूक्लियस की बात करते हैं तो इसका अर्थ होता है कि ऐसी रचना जहाँ पर न्यूरॉन्स का गुच्छा पाया जा रहा हो और न्यूरॉन की जो सेल बॉडीज होती हैं जिसको साइटॉन कहते हैं, तो जहाँ न्यूरॉन के साइटॉन इकट्ठा हों, सेल बॉडीज इकट्ठा हों, उसको कहा जाता है न्यूक्लियस और उसी का प्लूरल है न्यूक्लियाई। फिर से बता दूं कि तंत्रिका तंत्र के अर्थ में न्यूक्लियस या न्यूक्लियाई का अर्थ है कि न्यूरॉन के सेल बॉडीज का गुच्छा या उसका समूह।
इसको कोशिका न्यूक्लियस कृपया नहीं समझेंगे। तो हाइपोथैलेमस में अनेक न्यूक्लियाई पाए जाते हैं, अर्थात न्यूरॉन्स के, साइटॉन्स के, सेल बॉडीज के गुच्छे पाए जाते हैं। इनमें से मुख्य न्यूक्लियाई जो हैं paraventricular nucleus, periventricular nucleus, supraoptic nucleus या सुप्राकाइज्मेटिक न्यूक्लियस, ये प्रमुख न्यूक्लियस हैं जो Neuroendocrine कार्य से संबंधित हैं। इनके जो कोशिकाएं होती हैं उनमें डबल फंक्शन, अर्थात उनमें दो प्रकार का कार्य होता है, एक तो न्यूरॉन का कार्य और दूसरा अंतःस्रावी ग्रंथि का कार्य। न्यूरॉन के रूप में तो ये ब्रेन के विभिन्न भागों से संवेदना प्राप्त करते हैं और ध्यान दें कि जब ये ब्रेन के विभिन्न भागों से संवेदना प्राप्त करते हैं तो वो सभी संवेदनाएं इनको मिल सकती हैं जो ब्रेन को मिली हैं। ब्रेन को संवेदनाएं कहाँ से मिलती हैं? पूरे शरीर के आंतरिक तंत्र की संवेदनाएं ब्रेन तक पहुंचती हैं सेंसरी नर्व्स के द्वारा। तो इस तरह से पूरे शरीर के विभिन्न अंगों से संवेदनाएं ब्रेन तक पहुंचती हैं। उनको ये जो Neuroendocrine कोशिकाएं हैं, जिनको मैंने कहा न्यूक्लियाई के रूप में पाई जा रही हैं, ये उन संवेदनाओं को प्राप्त कर सकती हैं। दूसरी बात कि शरीर के बाहर की जो संवेदनाएं हैं, वातावरण की संवेदनाएं, इनको शरीर के जो संवेदनाग्राही अंग हैं, जैसे त्वचा है, नेत्र हैं या नाक है, ये सभी जो संवेदनाग्राही अंग हैं, कान हैं, ये इनसे द्वारा प्राप्त सूचनाएं भी मस्तिष्क को पहुंचती हैं और मस्तिष्क से वो सूचनाएं हाइपोथैलेमस के इन न्यूक्लियाई तक पहुंचा दी जाती हैं। इसी प्रकार वातावरण में होने वाले परिवर्तन, प्रकाश की जो अवधि है जिसको डे लाइट कहते हैं, फोटोपीरियड कहते हैं, या अंधकार और प्रकाश का जो अनुपात है, दिन और रात का अनुपात, इसका भी सूचना ब्रेन तक पहुंचती है और ब्रेन से हाइपोथैलेमस तक पहुंचती है। तो इस तरह से तंत्रिका कोशिका के रूप में विभिन्न कोशिकाओं, विभिन्न शरीर के आंतरिक अंगों से सूचनाएं प्राप्त करना और सेंसरी ऑर्गन्स, संवेदनाग्राही अंगों के माध्यम से तथा ब्रेन से होते हुए बाहरी वातावरण की सूचना प्राप्त करना, ये इस Neuroendocrine न्यूक्लियाई या कोशिकाओं का काम है। तो एक तो तंत्रिका कार्य हुआ, अब एंडोक्राइन कोशिका के रूप में ये उन सूचनाओं को प्राप्त करके और उनके आधार पर कुछ हार्मोन का स्राव करते हैं, जिन्हें रेगुलेटरी हार्मोन या रिलीज हार्मोन कहते हैं।
तो अभी जो मैंने आपको बताया कि एक्स जो न्यूरोएंडोक्राइन कोशिका होती है, इनके एक्सॉन दो प्रकार के होते हैं। कुछ लंबे एक्सॉन होते हैं और कुछ छोटे एक्सॉन होते हैं। ध्यान से देखें, ये एक डायग्राम है, इसको मैं सीधा नहीं कर पाया हूँ इसलिए आपको ऐसे ही दिखा रहा हूँ। ध्यान से देखेंगे, यहाँ देखें, ये कोशिकाएं, यहाँ जैसे चार कोशिकाएं बनाई गई हैं, ये चार न्यूरोएंडोक्राइन कोशिकाएं हैं। इनके ऊपर की तरफ जो फाइबर्स गए हैं वो उसके डेंड्राइट्स हैं, वो ब्रेन से सूचना को इस तंत्रिका कोशिका में ला रहे हैं। डेंड्राइट के द्वारा ब्रेन की सूचनाएं इन तंत्रिका कोशिकाओं में पहुंच रही है, जो यहाँ दिखाई दे रहे हैं। चार न्यूक्लियस आप देख सकते हैं, चार कोशिकाएं आप देख सकते हैं, ये कोई एक ही न्यूक्लियस है। इसके आगे देखेंगे, इन तंत्रिकाओं का ये एक्सॉन है, ये चार एक्सॉन दिखाई दे रहे हैं। तो यहाँ से न्यूरोएंडोक्राइन कोशिका से जो स्राव किया जाएगा, जो हार्मोन बनेगा, उन एक्सॉन से होता हुआ आगे बढ़ेगा। ये एक्सॉन एक नलिका के रूप में कार्य कर रहे हैं और ये आगे पहुंच करके यहाँ पर ये जो दिख रहा है कैपिलरी लिखा हुआ है, ये मीडियन एमिनेंस है। मीडियन एमिनेंस में पहुंच करके वहाँ पर ये अपने स्राव को छोड़ देंगे। जो हाइपोथैलेमस के न्यूक्लियाई द्वारा बनाए गए हार्मोन्स थे वो एक्सॉन से होते हुए मीडियन एमिनेंस तक पहुंचेंगे और यहाँ से रक्त में होते हुए ये टारगेट ऑर्गन्स, यहाँ लिखा हुआ आप देखेंगे, टार-, टारगेट ऑर्गन्स तक पहुँचते हैं। तो इस प्रकार से ये एक तो तंत्रिका का कार्य हो गया, ऊपर से सूचना प्राप्त किया, और दूसरा हार्मोन का कार्य हो गया, हार्मोन बनाया और उसको रक्त में पहुंचा दिया, रक्त के द्वारा वो आगे कैरी किया गया, इसीलिए ये हार्मोन कहलाया। तो ये स्ट्रक्चर का यहाँ डायग्राम बनाया गया है, आप इसको देखेंगे। तो मैंने बताया दो प्रकार के यहाँ पर न्यूरॉन होते हैं। अगले डायग्राम में आपको क्लियर करते हैं, यहाँ देखेंगे, ये डायग्राम है, इसको देखें ध्यान से। देखें ऊपर पीले रंग में कुछ सेल्स बनाई गई हैं, यही हाइपोथैलेमिक न्यूरोएंडोक्राइन कोशिकाएं हैं। यहाँ देखें पैरावेंट्रिकुलर न्यूक्लियस लिखा हुआ है, सुप्रा ऑप्टिक न्यूक्लियस लिखा हुआ है। ऐसे ही ऊपर मैंने आपको चार न्यूक्लियाई की, के नाम बताए थे, पेरीवेंट्रिकुलर, सुप्राकाइज्मेटिक। तो इस प्रकार से ये न्यूक्लियाई हैं, पीले रंग में बनाए गए हैं। वहाँ से देखें तो एक्सॉन निकल करके आ रहे हैं। कुछ एक्सॉन आप इधर, चार एक्सॉन इधर के देख लें लेफ्ट साइड में, ये चार एक्सॉन आप देखेंगे काफ़ी लंबे हैं और वहाँ से चल करके ये पिट्यूटरी के पिछले भाग में, ये जो आप भाग देख रहे हैं ये पार्स नर्वोसा है या न्यूरोहाइपोफाइसिस है, यहाँ पर बनाया गया है, इसको अगला हिस्सा ना समझेंगे। तो ये पार्स नर्वोसा न्यूरोहाइपोफाइसिस का भाग है, वहाँ तक एक्सॉन से होता हुआ ये स्राव जो पैरावेंट्रिकुलर या पेरीवेंट्रिकुलर या सुप्राऑप्टिक न्यूक्लियस से निकला था, ये एक्सॉन से होता हुआ हार्मोन पहुंचेगा पिट्यूटरी के पिछले हिस्से में, जिसे न्यूरोहाइपोफाइसिस कहते हैं। वहाँ पर ये रक्त में शामिल हो जाएगा। वहाँ देखें रक्त की नलिकाएं दिखाई दे रही हैं, इन रक्त की नलिकाओं में प्रवेश करेगा और रक्त की पार्स नर्वोसा से ये रक्त की नलिकाओं में रिलीज किया जाएगा, वहाँ से ये पूरे शरीर में पहुँचेगा। ऑक्सीटोसिन और वैसोप्रेसिन ये दो इसी प्रकार के हार्मोन हैं। निर्माण हाइपोथैलेमस में हुआ, उसके एक्सॉन के द्वारा ये पोस्टीरियर पिट्यूटरी में पहुंचा दिए गए, वो इनका एक तरह से स्टोरेज हो गया और वहां से ये रिलीज किए जाएंगे रक्त में, रक्त से होते हुए शरीर के विभिन्न भागों तक ये पहुंचेंगे ऑक्सीटोसिन और वैसोप्रेसिन या एंटीडायूरेटिक हार्मोन। अब देखें इधर सुप्रा ऑप्टिक न्यूक्लियस से निकलने वाली तीन कोशिकाएं बनाई गई हैं और इनके जो एक्सॉन हैं वो बहुत छोटे-छोटे बनाए गए हैं, ध्यान से देखेंगे, और ये पिट्यूटरी के तक नहीं पहुंच रहे हैं। यहाँ देखें ये पिट्यूटरी का अगला हिस्सा पार्स डिस्टेलिस या एडेनोहाइपोफाइसिस बना हुआ है, ये पिछला हिस्सा या न्यूरोहाइपोफाइसिस बना हुआ है। तो एडेनोहाइपोफाइसिस और न्यूरोहाइपोफाइसिस दोनों तक ही ये छोटे वाले एक्सॉन नहीं पहुंच रहे हैं, ये रास्ते में जाके ख़त्म हो जा रहे हैं। जहां ये ख़त्म हो रहे हैं इसको मीडियन एमिनेंस कहते हैं। यहाँ पर लिखा हुआ मीडियन एमिनेंस। मीडियन एमिनेंस वाले भाग में ये एक्सॉन टर्मिनेट हो जाते हैं, समाप्त हो जाते हैं। अर्थात सुप्रा ऑप्टिक न्यूक्लियस से जो स्राव हुआ वो पिट्यूटरी तक सीधे नहीं पहुंचा, बल्कि मीडियन एमिनेंस भाग में छोड़ दिया गया। मीडियन एमिनेंस में आप देखेंगे यहाँ रक्त की नलिकाओं का गुच्छा दिखाई दे रहा है। तो जो स्राव यहाँ छोड़ा गया वो इस रक्त की नलिकाओं में प्रवेश कर जाएगा। और यहाँ देखें हाइपोफाइसियल पोर्टल वेन दिखाई दे रही है, नीले रंग में बनाया गया है, उससे होता हुआ ये हार्मोन पिट्यूटरी के अगले हिस्से में एडिनोहाइपोफाइसिस में पहुंचेगा। तो और फिर यहाँ से ये पिट्यूटरी के अगले हिस्से एडिनोहाइपोफाइसिस में विभिन्न प्रकार के हार्मोन्स का निर्माण प्रेरित करेगा, जिनकी चर्चा आप पिछले लेक्चर में पढ़ चुके हैं।
T S H, A C T H, gonadotropic hormone, ये सभी आप पिछले लेक्चर में पढ़ चुके हैं। उनका स्राव इसी एंटीरियर पिट्यूटरी से होता है और उसको प्रेरित करने के लिए, उसके स्राव को प्रेरित करने के लिए सुप्रा ऑप्टिक न्यूक्लियस से रिलीज हार्मोन बनेंगे, वो मीडियन एमिनेंस में आएंगे, मीडियन एमिनेंस से उनको रक्त में पहुंचाया जाएगा और फिर रक्त से होते हुए वो पिट्यूटरी के अगले हिस्से में पहुंचेंगे। अगर ये रक्त से होते हुए नहीं पहुंचते तो ये हाइपोथैलेमिक हार्मोन नहीं कहलाते, क्योंकि हार्मोन की परिभाषा में ये शामिल है कि उसको रक्त के द्वारा कैरी किया जाए। तो ये यहाँ पर यही बातें जो अभी आपको बताई गई वो लिखी हुई हैं कि हाइपोथैलेमस जो है वो कई तरह के रिलीज हार्मोन स्रावित करता है। कॉर्टिकोट्रोपिन रिलीज हार्मोन जो कि A C T H adrenocorticotropin tropic hormone का नियंत्रण करता है और एक तरह से एड्रिनल ग्रंथियों का नियंत्रण करता है। गोनेडोट्रॉपिक गोनेडोट्रोपिन रिलीज हार्मोन जो एफ एस एच और एल एच के स्राव को नियंत्रण प्रेरित करता है पिट्यूटरी से। थायरोट्रोपिन रिलीज हार्मोन जो पिट्यूटरी से टी एस एच के स्राव को प्रेरित करता है। प्रोलैक्टिन रिलीज इनहिबिटरी हार्मोन जो पिट्यूटरी से प्रोलैक्टिन के निर्माण को, स्राव को प्रेरित करता है। और growth hormone release inhibitory hormone जो ग्रोथ हार्मोन को नियंत्रित करता है। इसी तरह से प्रोलैक्टिन हार्मोन का नियंत्रण और ग्रोथ हार्मोन का नियंत्रण जो कि निगेटिव विधि से होता है, इनहिबिटरी हार्मोन्स के द्वारा होता है। इस तरह से ये हाइपोथैलेमस के बने हुए हार्मोन पिट्यूटरी के अगले हिस्से के सभी हार्मोन्स को नियंत्रित करते हैं और पिछले हिस्से के हार्मोन को नियंत्रित नहीं करते, बल्कि पिछले हिस्से अर्थात पोस्टीरियर पिट्यूटरी या न्यूरोहाइपोफाइसिस का हार्मोन हाइपोथैलेमस के न्यूक्लियाई खुद बनाते हैं और वहाँ भेजते हैं। तो ये आपको हमने मैकेनिज्म पर बताई है। आगे चलते चलते हैं। इस डायग्राम को आप दोबारा देख लेंगे और व्हाट्सएप पर देखेंगे, ये बहुत साफ-साफ आपको दिखाई दे जाएगा। आप इस डायग्राम को बना भी सकते हैं, बहुत सिंपल है। Neuroendocrine सिस्टम का क्या महत्व है? जैसा अभी मैंने बताया कि एक तरफ तो ये ब्रेन के सेंटर से अपने डेंड्राइट के माध्यम से संपर्क रखती हैं और दूसरा अपने एक्सॉन के माध्यम से ये पिट्यूटरी से संपर्क रखती हैं। तो एक तरफ ये तंत्रिका केंद्र का मुख्य तंत्रिका तंत्र का मुख्य केंद्र ब्रेन है, तो ये कोशिकाएं एक तरफ ब्रेन से जुड़ी हैं और एंडोक्राइन तंत्र का, अंतःस्रावी तंत्र का मुख्य केंद्र पिट्यूटरी है, तो यही कोशिकाएं अपने एक्सॉन के द्वारा पिट्यूटरी से भी जुड़ी हुई हैं। और जैसा मैंने कहा, यही इनको Neuroendocrine सेल कहे जाने का कारण है, क्योंकि मूलतया ये न्यूरॉन है, तंत्रिका कोशिकाएं हैं, लेकिन कार्य ये न्यूरॉन का भी कर रहे हैं और एंडोक्राइन ग्लैंड का भी या एंडोक्राइन सेल्स का भी कार्य कर रहे हैं, इसलिए इन्हें Neuroendocrine सेल कहा जाता है। तो जैसा अभी बताया था कि इस तरह से, क्योंकि ये दोनों तरफ जुड़े हुए हैं, तंत्रिका तंत्र का मुख्य केंद्र ब्रेन, वहाँ से ये सूचनाएं प्राप्त करते हैं और उन सूचनाओं के आधार पर ये हार्मोन का निर्माण करते हैं और उस हार्मोन को पिट्यूटरी में भेजते हैं और पिट्यूटरी की कोशिकाएं विभिन्न प्रकार के हार्मोन्स का स्राव करती हैं। जो मुख्य Neuroendocrine सिस्टम्स हैं उनको हम एक्सिस कहते हैं, पहले शायद चर्चा की थी। हाइपोथैलेमिक पिट्यूटरी एड्रिनल एक्सिस, अर्थात ये वो तंत्र है जो एड्रिनल ग्रंथियों के स्राव को नियंत्रित करता है। हाइपोथैलेमस से कॉर्टिकोट्रोपिन रिलीज हार्मोन बनता है, ये पिट्यूटरी में पहुंचता है। पिट्यूटरी से एड्रीनोकॉर्टिकोट्रॉफिक हार्मोन ACTH का स्राव इसके द्वारा प्रेरित होता है। ACTH adrenal ग्रंथियों को कॉर्टिकोस्टेरॉयड हार्मोन का स्राव करने के लिए प्रेरित करते हैं और ये corticosteroids glucose metabolism, mineral metabolism, protein और लिपिड की मेटाबॉलिज्म को प्रभावित करते हैं, नियंत्रित करते हैं। इसी तरह से हाइपोथैलेमस पिट्यूटरी थायराइड एक्सिस, इस एक्सिस में हाइपोथैलेमस से थायरोट्रोपिन रिलीज हार्मोन सिक्रीट होता है। थायरोट्रोपिन रिलीज हार्मोन जो कि हाइपोथैलेमस से बना, वो एंटीरियर पिट्यू-, पिट्यूटरी में पहुंचता है और वहाँ से थायराइड स्टिमुलेटिंग हार्मोन या TSH के स्राव को प्रेरित करता है। TSH pituitary से रिलीज होकर के रक्त से होता हुआ थायराइड में पहुंचता है और वहाँ से थायराइड हार्मोन, जिसको थायरॉक्सिन कहते हैं, उसके स्राव को नियंत्रित करता है। एनर्जी मेटाबॉलिज्म मुख्य रूप से इसी एक्सिस के द्वारा नियंत्रित की जाती है।
अगला है हाइपोथैलेमस पिट्यूटरी गोनेडल एक्सिस। तो ये जननांगों की क्रिया को नियंत्रित करता है। हाइपोथैलेमस से दो प्रकार के रिलीज हार्मोन बनते हैं, एक follicle stimulating hormone release hormone और दूसरा ल्यूटिनाइजिंग हार्मोन रिलीज हार्मोन। पहले को F S H R H कहते हैं, दूसरे को एल एच आर एच कहते हैं। ये प्रजनन की क्रिया को सभी पहलू से नियंत्रित करते हैं। स्पर्मेटोजेनेसिस की क्रिया, ओवोजेनेसिस की क्रिया, ओवेरियन साइकिल की क्रियाएं, प्रेगनेंसी के समय में शरीर के विभिन्न तंत्रों को सक्रिय रखने की क्रियाएं, पार्चुरिशन अर्थात चाइल्ड बर्थ जिसको लेबर कहते हैं, उस क्रिया को, इसी के साथ लैक्टेशन, दुग्ध निर्माण की प्रक्रिया शिशु के लिए, और पेरेंटल केयर, शिशु की देखभाल पेरेंट्स के द्वारा, इन सभी कार्यों का नियंत्रण हाइपोथैलेमस पिट्यूटरी गोनेडल एक्सिस के द्वारा होता है। पिट्यूटरी हाइपोथैलेमस से F S H R H स्रावित होता है, वो पिट्यूटरी से एफ एस एच का स्राव कराता है और एफ एस एच गोनेड्स में पहुंच करके फीमेल में फॉलिकल की वृद्धि करवाता है, मेल में स्पर्मेटोजेनेसिस की क्रिया को प्रेरित करता है। दूसरा हार्मोन जो एल एच आर एच है, ल्यूटिनाइजिंग हार्मोन रिलीज हार्मोन, यह हाइपोथैलेमस से बनता है। पिट्यूटरी में पहुंच करके ये एल एच या ल्यूटिनाइजिंग हार्मोन का स्राव प्रेरित करता है। ल्यूटिनाइजिंग हार्मोन शरीर में जनन क्रिया से संबंधित कॉर्पस लूटियम के निर्माण को प्रेरित करता है, प्रेगनेंसी को मेंटेन करने का काम करता है। इस तरह से और प्रोजेस्टेरॉन के स्राव को नियंत्रित करता है। जबकि जो F S H R H है वो मुख्यतया एस्ट्रोजन के स्राव को नियंत्रित करता है। इसी तरह से हाइपोथैलेमिक न्यूरोहाइपोफाइसियल सिस्टम है, ये वास्तव में वैसी वैसोप्रेसिन या एंटीडायूरेटिक हार्मोन के स्राव की बात है, या ऑक्सीटोसिन, ये दोनों पिट्यूटरी के पिछले हिस्से से या न्यूरोहाइपोफाइसिस से स्रावित होते हैं। इनको नियंत्रित करने के लिए हाइपोथैलेमस से कोई रिलीज हार्मोन नहीं बनता है, बल्कि स्वयं ये दोनों हार्मोन ऑक्सीटोसिन और वैसोप्रेसिन हाइपोथैलेमस की कोशिकाओं के द्वारा बना दिए जाते हैं और वहाँ से पिट्यूटरी में भेज दिए जाते हैं। पिट्यूटरी के न्यूरोहाइपोफाइसिस भाग को हार्मोन निर्माण का कार्य नहीं करना है, उसे खाली हार्मोन रिलीज करना होता है और निर्माण हाइपोथैलेमस में हो जाता है। तो ये विभिन्न प्रकार के एंडोक्राइन सिस्टम्स की बात की, इसके महत्व के बारे में हमने बताया और इसके स्ट्रक्चर के बारे में आपको बताया गया है। मैं फिर से कहूँ कि ये बहुत ही महत्वपूर्ण सिस्टम है, क्योंकि इसके बिना तंत्रिका तंत्र शरीर को बायोकेमिकल जैव रासायनिक नियंत्रण नहीं कर सकता है। जैव रासायनिक नियंत्रण करने के लिए तंत्रिका तंत्र को हार्मोन तंत्र या एंडोक्राइन तंत्र का सहयोग या उसके द्वारा निश्चित क्रियाविधि आवश्यक होती है। तो बच्चों, ये बात पूरी हुई। बड़ा ही रोचक टॉपिक है। कोई प्रश्न हो तो आप यूट्यूब के नीचे जो कमेंट्स का होता है, पब्लिक कमेंट्स, वहाँ अपनी सवाल लिख देंगे। कुछ भी जानना चाहें, अधिक जानना चाहें, नहीं समझ में आया हो उसको समझना चाहें तो यूट्यूब के नीचे पब्लिक कमेंट में अपनी बात लिख सकते हैं। व्हाट्सएप पर मुझे भेज सकते हैं अपना प्रश्न, या अब कॉलेज चल रहा है, कॉलेज में पधार करके आप अपना प्रश्न का समाधान प्राप्त कर सकते हैं। धन्यवाद बच्चों।